अस्सलामुअलैकुम, welcome to my channel earn to spend. उम्मीद करता हूँ आप सब लोग खैरियत से होंगे। तो यूट्यूब कोर्स की आज की वीडियो में मैं आप लोगों के साथ यूट्यूब चैनल की बहुत ही ज़रूरी सेटिंग्स शेयर करूँगा। अगर आप लोग जो है इन सेटिंग्स को कंप्लीट नहीं करते तो आप लोगों का चैनल जो है वो यूट्यूब सर्च रिजल्ट्स में कभी भी शो नहीं होगा। वीडियो को शुरू करते हैं। जैसे ही आप लोग जो है यहाँ पर अपना यूट्यूब चैनल क्रिएट करते हैं, आप लोगों के सामने इस तरह से आप लोगों का चैनल ओपन हो जाता है। यहाँ से आप लोगों ने सिर्फ अपने चैनल के आइकन को क्लिक करना है और यूट्यूब स्टूडियो को क्लिक कर लेना है। यूट्यूब स्टूडियो को क्लिक करने के बाद आप लोगों के सामने इस तरह से यूट्यूब स्टूडियो ओपन हो जाता है। यहाँ पर आप लोगों ने बिल्कुल एंड पर अगर देखें तो सेकंड लास्ट नंबर पर सेटिंग्स का आइकन आप लोगों को नज़र आएगा। आप लोगों ने इस सेटिंग्स आइकन को क्लिक कर देना है। ये होगा सेटिंग्स आइकन और इसको क्लिक करने के बाद आप लोगों के सामने इस तरह से सेटिंग्स ओपन हो जाती हैं। सबसे पहले आप लोगों के पास जनरल सेटिंग्स आती है जिसमें करेंसी शो हो रही है आप लोगों के पास। आप लोगों ने करेंसी को ऐसे ही रहने दे रहा है यूएसडी। उसके बाद आप लोगों ने चैनल को क्लिक करना है। चैनल के यहाँ पर आप लोगों के सामने बेसिक इन्फो ओपन हो जाती है। सबसे पहले आप लोगों का चैनल नाम आएगा, उसके बाद आप लोगों के सामने कंट्री ऑफ रेजिडेंस, आप लोग जो है किस कंट्री से हैं वो यहाँ पर आप लोगों ने सेलेक्ट करनी है। अगर आप लोग पाकिस्तान से हैं तो आप लोगों ने इसको क्लिक करके पाकिस्तान ओके कर लेना है, या फिर इंडिया या बांग्लादेश कहीं से भी आप लोग देख रहे हैं इस वीडियो को तो आप लोगों ने अपनी कंट्री यहाँ पर सिलेक्ट करनी है। इसको सिलेक्ट करने के लिए आप लोगों ने सिंपली इसको क्लिक करना है और आप लोगों के सामने कंट्रीज़ ओपन हो जाएंगी और आप लोगों ने स्क्रॉल डाउन करते हुए जो भी आप लोगों की कंट्री है आप लोगों ने उसको क्लिक कर लेना है। यहाँ पर अगर पाकिस्तान मेरी कंट्री है तो मैं यहाँ पर पाकिस्तान क्लिक करूँगा। नीचे आप लोगों के सामने कीवर्ड्स का ऑप्शन आ जाता है। अब ये कीवर्ड्स ऐड करना बहुत ही ज़रूरी है। अगर आप लोग जो है इन कीवर्ड्स को ऐड नहीं करते तो आप लोगों का यूट्यूब को ये कभी भी समझ नहीं आएगा कि आप लोगों का चैनल किस टाइप का है या किस नीश के रिलेटेड है। कीवर्ड्स पे आप लोग ये टाइप कर सकते हैं कि आप लोगों का जो भी नीश है उसके रिलेटेड आप लोगों ने कीवर्ड्स ऐड करने हैं। फॉर एग्जांपल अगर मेरा channel earn to spend online earning या फिर फाइवर या यूट्यूब के रिलेटेड है तो यहाँ पर मैं कीवर्ड्स ऐड करूँगा how to earn money online या फिर how to create a YouTube channel और how to create a Fiverr account या फिर इस तरह के फाइवर के रिलेटेड या यूट्यूब या ऑनलाइन अर्निंग के रिलेटेड जो मेन कीवर्ड्स होंगे जिनको लोग यूट्यूब पर सर्च करते हैं वो यहाँ पर ऐड करने हैं। आप लोग जो है ईज़िली दो से पाँच कीवर्ड्स यहाँ पर ऐड कर सकते हैं। कीवर्ड्स ऐड करने के बाद सबसे मेन काम जो करना है आप लोगों ने वो आप लोगों ने अपने चैनल का नाम जो होगा वो भी यहाँ पर एज ए कीवर्ड यहाँ पर ऐड करना है। फॉर एग्जांपल अगर इस चैनल का नाम अली ख़ान है तो मैं इसको अली ख़ान यहाँ पर टाइप करूँगा और इसको ओके कर दूँगा तो आप लोगों के सामने इस तरह से ये कीवर्ड ऐड हो जाएगा। सबसे पहले आप लोगों ने नीश के रिलेटेड कीवर्ड्स ऐड करने हैं, दो से पाँच कीवर्ड, फिर आप लोगों ने अपना चैनल नेम ऐड करना है। उसके बाद आप लोगों ने यहाँ पर एडवांस सेटिंग्स को क्लिक करना है। एडवांस सेटिंग्स में आप लोगों के सामने ये do you want to set your channel as made for kids, तो आप लोग जो है इसको ओके कर सकते हैं। यहाँ पर आप लोगों के सामने तीन ऑप्शंस आते हैं, set this channel as made for kid, set this channel as not made for kids और I want to review this settings for every video.
तो मैं यहाँ पर आप लोगों को सजेस्ट करूँगा कि आप लोगों ने सेकंड नंबर वाले ऑप्शन को क्लिक करना है, no set this channel as not made for kids, क्योंकि यूट्यूब की जो पॉलिसीज़ है वो बहुत ही ज़्यादा स्ट्रिक्ट होती जा रही हैं डे बाय डे। तो आप लोगों की अगर yes set this channel as made for kids, तो इससे ये होगा कि यूट्यूब आप लोगों की वीडियोस को जो छोटे बच्चे होते हैं उनको भी दिखाएगा। लेकिन अगर आप लोगों की वीडियोस जितना मर्ज़ी अच्छा कंटेंट है उसमें यूट्यूब को एक इमेज या फिर कुछ भी ऐसा नज़र आए तो जो कि छोटे बच्चों के देखने के लिए नहीं है, तो उस पर आप लोगों को स्ट्राइक पड़ सकती है। तो आप लोग जो है हमेशा no set this channel as not made for kids इसको ओके करेंगे। उसके बाद नीचे आप लोगों के पास गूगल एड्स अकाउंट लिंकिंग का ऑप्शन है। आप लोग अगर गूगल एड्स के थ्रू अपने चैनल की प्रमोशन करना चाहते हैं या आप लोगों ने गूगल एड्स क्रिएट किया हुआ तो उसको यहाँ पर लिंक कर सकते हैं। उसके नीचे आप लोगों के सामने यहाँ पर ऑटो जनरेटेड कैप्शन है, इसको भी ओके कर सकते हैं। सब्सक्राइबर काउंट, अगर आप लोगों के सपोज करें सौ दो सौ जितने भी सब्सक्राइबर्स हैं, अगर आप लोग चाहते हैं कि आप लोगों के नंबर ऑफ सब्सक्राइबर्स सिर्फ आप देखें तो आप लोग जो है इसको ऑफ कर सकते हैं। अगर आप लोग चाहते हैं कि आप लोगों के जितने भी सब्सक्राइबर हैं वो आप लोगों की ऑडियंस भी देखे, आप लोगों के व्यूअर्स भी देखे, तो आप लोगों ने सिंपली इसको ऑन कर देना है। उसके बाद फीचर एलिजिबिलिटी आप लोगों के पास सेटिंग्स आ जाती है। ये डिफ़ॉल्ट फीचर्स ऑटोमेटिकली अनेबल्ड होती है। नीचे features that required food verification, इसको आप लोगों ने अनेबल करना होता है। इसको अनेबल करने के बाद आप लोग जो है पंद्रह मिनट से लंबी जो वीडियोस होती है उसको भी अपलोड कर सकते हैं। अपने वीडियोस का कस्टम थंबनेल भी ऐड कर सकते हैं, लाइव स्ट्रीमिंग और कंटेंट आईडी अपील्स वगैरह, ये सारी चीज़ें आप लोग कर सकते हैं। मैंने यूट्यूब कोर्स की फ़र्स्ट वीडियो में आप लोगों के साथ share किया था कि कैसे आप लोग अपने मोबाइल फ़ोन पर चैनल क्रिएट कर सकते हैं और कैसे आप लोगों ने अपने चैनल को वेरीफाई करवाना है, फ़ोन वेरिफिकेशन करनी है ताकि आप लोग जो है इसको भी एनेबल कर सके। उसके बाद आप लोगों के सामने अपलोड डिफ़ॉल्ट्स की सेटिंग्स आ जाती है। यहाँ पर बेसिक इन्फो में आप लोगों के सामने टाइटल, डिस्क्रिप्शन, विजिबिलिटी और टैग्स का ऑप्शन है। टाइटल को आप लोगों ने कुछ भी नहीं करना, टाइटल को खाली रहने दीजिएगा क्योंकि आप लोगों की हर वीडियो का टाइटल अलग होगा। डिस्क्रिप्शन में आप लोगों ने सिर्फ वो चीज़ ऐड करनी है जो कि आप लोग चाहते हैं कि आप लोगों की हर वीडियो के डिस्क्रिप्शन में ऐड हो। फॉर एग्जांपल आप लोग ये ऐड कर सकते हैं कि आप लोग अपने चैनल की प्लेलिस्ट यहाँ पर ऐड कर सकते हैं या फिर अपने सोशल मीडिया प्लेटफॉर्म्स के लिंक्स या किसी वेबसाइट के लिंक्स ऐड करना चाहें तो वो ऐड कर सकते हैं। या आप लोग कुछ और लाइंस वगैरह ऐड करना चाहें, जैसे कि ऑनलाइन अर्निंग के रिलेटेड वीडियोस मैं बनाता हूँ तो उसमें वीडियो के ऐड पर अर्निंग डिस्क्लेमर होता है, या फिर आप लोग जो है कॉपीराइट का डिस्क्लेमर वगैरह यहाँ पर ऐड कर सकते हैं जो कि ऑटोमेटिकली आप लोगों की हर वीडियो के डिस्क्रिप्शन में ऐड हो जाएगा। विजिबिलिटी आप लोगों ने हमेशा अनलिस्टेड ही करनी है क्योंकि अगर आप लोग जो अन पब्लिक कर देंगे तो आप लोग अगर फॉर एग्जांपल कोई भी एक वीडियो अपलोड की है और किसी वजह से आप लोग जो उसका अच्छे से एसईओ नहीं कर सके या फिर थंबनेल्स वगैरह नहीं ऐड कर सके तो आप लोगों को वो वीडियो ऐसे ही पब्लिश हो जाएगी जो कि इतने ज़्यादा लोगों के पास ना जाएगी।
अगर आप लोग जो इसको अनलिस्टेड रखते हैं तो आप लोग जैसे ही कोई भी वीडियो अपलोड करते हैं तो वो अनलिस्टेड वीडियो होती है। उसके बाद आप लोगों ने अपनी वीडियो की सेटिंग्स वगैरह करनी है, थंबनेल्स वगैरह ऐड करना है और उसके बाद आप लोगों ने अपनी वीडियो को पब्लिक करना है। सारी सेटिंग्स कंप्लीट करने के बाद जब आप लोग सेटिस्फाई हो जाए तो आप लोगों ने अपनी वीडियो को पब्लिक करना है। टैग्स में आप लोगों ने अपने चैनल के जो भी टैग्स हैं वही सेम आप लोगों ने यहाँ पर कॉपी कर लेने हैं और पेस्ट कर देने हैं, क्योंकि हर वीडियो के अलग अलग टैग्स होंगे तो वो आप लोगों ने बाद में जब आप लोग जो अपनी वीडियो को ऑप्टिमाइज़ करेंगे, अच्छे से एसईओ वगैरह करेंगे, टाइटल डिस्क्रिप्शन टैग्स ऐड करेंगे, तब आप लोगों ने अपनी वीडियोस के टैग्स ऐड करने हैं। लेकिन जो चैनल के कीवर्ड्स होंगे वो यहाँ पर अगर होंगे तो वो भी ऑटोमेटिकली आप लोगों के ऐड होते जाएंगे। और इसके बाद जब भी आप लोगों ने नई वीडियो अपलोड करनी है तो अपने चैनल का नाम एज ए टैग यूज़ करना है। नेक्स्ट आप लोगों के पास एडवांस सेटिंग्स आ जाती है। एडवांस सेटिंग्स करना बहुत ही ज़रूरी होता है। सबसे पहले लाइसेंस है, आप लोगों ने इसको ऐसे ही रहने देना है। उसके बाद कैटेगरी है, कैटेगरी बहुत ध्यान से चूज़ करनी होती है। फॉर एग्जांपल अगर मेरी वीडियो की कैटेगरी एजुकेशन के रिलेटेड है, आप लोगों को इन्फॉर्मेशन मिलती है तो यहाँ पर मैं एजुकेशन सेलेक्ट करूँगा। अगर आप लोगों की किसी और कैटेगरी है, फॉर एग्जांपल एंटरटेनमेंट है या फिर आप लोग जो है पॉलिटिक्स या न्यूज़ वगैरह की वीडियोस बनाते हैं तो आप लोगों ने उस हिसाब से अपनी कैटेगरी चूज़ करनी है। और इसी तरह थोड़ा सा और स्क्रॉल डाउन करें तो आप लोगों के सामने ओरिजिनल वीडियो लैंग्वेज आ जाता है। वीडियो लैंग्वेज में आप लोग जिस ज़ुबान में अपनी वीडियो में बोल रहे हैं वो लैंग्वेज आप लोगों ने यहाँ पर चूज़ कर ली है। फॉर एग्जांपल अगर यहाँ पर मेरी वीडियो की लैंग्वेज उर्दू है तो मैं यहाँ पर वीडियो लैंग्वेज उर्दू सेलेक्ट करूँगा। कैप्शन को मैं कुछ नहीं करूँगा, ऐसे ही रहने दीजिए। टाइटल एंड डिस्क्रिप्शन मेरी वीडियो की लैंग्वेजेस जो है वो इंग्लिश में होती है कि जैसे कि वीडियो का टाइटल हो गया how to create a YouTube channel, तो यहाँ पर मैं video title and description language English select करूँगा। इसी तरह आप लोगों की ये जो सेटिंग्स है ये कंप्लीट हो जाती है। परमिशंस और कम्युनिटी एग्रीमेंट्स आप लोगों ने इनको कुछ भी नहीं करना, इसको ऐसे ही रहने दीजिएगा और आप लोगों ने अपनी सेटिंग्स को सेव कर देना है। सेव करने के बाद आप लोगों का ये जो चैनल की सारी सेटिंग्स है ये कंप्लीट हो जाती हैं। अगर वीडियो अच्छी लगी है तो लाइक कीजिए। अगर आप लोगों ने अभी तक चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया तो काइंडली सब्सक्राइब कीजिएगा। Thanks for watching.